हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका hindi chess videos में। आज के इस वीडियो में आपको Dutch Stonewall के ऊपर एक बेहतरीन गेम दिखाऊंगा, जो कि गेम दो ग्रैंड मास्टरों के बीच में खेली गई थी, जहां पे वाइट जो है वो सिर्फ 13 मूव में लॉस्ट हुआ था। जी हाँ, जो ग्रैंड मास्टर है वो भी सिर्फ 13 मूव्स के अंदर ही लॉस्ट हो गया था। सो ये गेम काफ़ी देखने लायक है और आप इस गेम का इस्तेमाल जो है ओपनिंग चेस ट्रिक की तरह भी कर सकते हो। सो यहाँ पे गेम खेली जो गई थी वो वाइट साइड से खेल रहे थे अर्नेस्ट ग्रुनफेल्ड और ब्लैक साइड से कार्लोस टोरे। गेम खेली गई थी 1925 में। अर्नेस्ट ग्रुनफेल्ड ने गेम की शुरुआत की pawn to d4, अब pawn to e6, knight to f3 and pawn to f5, Dutch defence and now pawn to g3, knight to f6। दोनों अपने अपने पीस निकालते हुए bishop g2 and now pawn to d5 और यहाँ पे castle, bishop d6, pawn c4 और अब पॉन टू c6। और आप यहाँ पे थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज करके सोचो कि ये स्ट्रक्चर कौन सा है। अभी थोड़े दिनों पहले मैंने वीडियो बनाया था Stonewall स्ट्रक्चर। सो आप देख रहे हो ये Stonewall स्ट्रक्चर जो है रिवर्स साइड से है, मतलब ब्लैक साइड से है, और Dutch Stonewall स्ट्रक्चर है वो थियोरेटिकली काफ़ी साउंड भी माना जाता है। सो यहाँ पे क्वीन टू c2 खेला गया और ब्लैक ने कर दिया कैसल और अब आया pawn to b3, bishop b2 के भी निकालने के लिए, जहाँ पे नाइट टू e4 आया और Stonewall स्ट्रक्चर में e4 जो है वो ब्लैक की नाइट के लिए काफ़ी अच्छा आउटपोस्ट होता है। सिमिलरली e5 जो है वो वाइट की नाइट्स के लिए होता है या वाइट के माइनर पीसेस के लिए होता है। यहाँ पे बिशप b2 खेला गया, अब आया knight b to d7 and then knight to e5 और अब यहाँ पे ब्लैक ने खेला क्वीन टू f6, जो कि थ्रेट है उनकी ये है कि knight capture f6, pawn capture f6, sorry knight capture on e5, pawn capture on e5 और उसके बाद बिशप कैप्चर ऑन e5 और जो ब्लैक है उसको एक एक्स्ट्रा पॉन मिलेगा। और यहाँ पे शायद जो वाइट है वो पॉन टू f4 खेल सकता है, जहाँ पे गेम जो है वो तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। बट उसके बाद जो है नाइट का आउटपोस्ट है ऑन e4 वो सिक्योर हो जाएगा वो वाइट की जो है नाइट के लिए, सॉरी ब्लैक की नाइट के लिए। और सिमिलरली e5 का आउटपोस्ट जो है वाइट की नाइट के लिए सिक्योर हो जाएगा। बट एनीवेज यहाँ पे गेम में जो है पॉन टू f3 खेला गया और अब आप यहाँ पर वीडियो पॉज करो और सोचो कि किस तरह से ब्लैक जो है काफ़ी बड़ा इनिशिएटिव गेन कर सकता है। रेडी, यहाँ पे आया नाइट कैप्चर ऑन e5 और जहाँ पे वाइट ने ये रिलाई किया था कि वो पॉन कैप्चर e5 खेलेगा और उसके बाद ब्लैक जो है वो बिशप कैप्चर e5 खेलेगा and then bishop capture e5, queen capture e5 और बाद में वाइट जो है e4 का नाइट फ्री में मार सकता है, क्योंकि क्वीन कैप्चर ऑन a1 जो है वो इम्पॉसिबल है because of knight c3 और ये जो ब्लैक की क्वीन है वो ट्रैप होने वाली है। सो इसीलिए नाइट कैप्चर e5 के बाद उनका जो आइडिया था वो पॉन कैप्चर e5। But यहाँ पे एक और वेरिएशन देखना जरूरी है, वो है पॉन कैप्चर ऑन e4, जो कि इतना अच्छा नहीं है। फर्स्ट ग्लांस ऐसा लग रहा है कि एक पीस मिला है और अगर हम अपनी नाइट सेव करते हैं then pawn e5 आएगा और यहाँ पे ब्लैक का दूसरा पीस भी चला जाएगा, क्योंकि पॉन जो है वो क्वीन और बिशप दोनों पे अटैक कर रहा होगा। बट यहाँ पे ब्लैक खेल सकता है नाइट टू g4 और पॉन e5 के बाद ब्लैक खेल सकता है क्वीन टू h6 और थ्रेट है चेकमेट की। सो आप यहाँ पे मेरा d6 वाला पीस जो है उसको मार नहीं सकते।
सो से पॉन टू h3, again दोनों पीस पे अटैक है, नाइट पे भी अटैक है, बिशप पे भी अटैक है, बट अगेन जो नाइट है अगेन एक और टेम्पो गेन करती है विथ एन अटैकिंग मूव, और वो है नाइट टू e3, जो कि रुक और क्वीन दोनों पे अटैक है। सो क्वीन को सेव करनी पड़ेगी, से क्वीन टू d3, और अब हम जो है वो रुक मार सकते हैं। और उसके बाद पॉन कैप्चर ऑन d6 के बाद हम अपना जो है नाइट वापस e3 पे निकाल सकते हैं, जहाँ पे अगर बिशप c1 आता है नाइट को पिन करके उसको मारने की ट्राई, then हम सिंपली जो है पॉन टू f4 खेलेंगे और पॉन कैप्चर f4 के बाद नाइट टू f5, और नेक्स्ट मूव में जो पॉन ऑन d6 है वो भी ड्रॉप हो रहा है। और यहाँ पे ब्लैक के पास जो है वो एक्सचेंज ज़्यादा है, सो डेफिनेटली this position जो है वो ब्लैक के लिए विनिंग है। सो इसीलिए एफ कैप्चर e4 हो नहीं सकता था। सो नाइट कैप्चर e5 के बाद खेला गया पॉन कैप्चर ऑन e5, और यहाँ पे जो वाइट ने सोचा था बिशप कैप्चर e5 वो एक्चुअली हुआ ही नहीं, क्योंकि उसमें उसकी पोजीशन जो है काफ़ी अच्छी होने वाली थी। बट यहाँ पे आई intermediate move bishop to c5 check and the game is over. I mean यहाँ पे सबसे बेटर मूव वाइट के लिए यही है कि वो अपना रुक जो है सेक्रीफाइस कर दे, रुक f2 खेले, जहाँ पे बिशप कैप्चर f2 के बाद जो है किंग f1 पे भागने की जगह बना सकता है, और जब मैं अपनी क्वीन मूव करूँ वो सिंपली हमारी नाइट जो है कैप्चर कर सकता है। उस केस में भी जो ब्लैक है उसको मटेरियल एडवांटेज रहेगा। बट यहाँ पे जब बिशप टू c5 check आया, वाइट ने खेला किंग टू h1, और आप यहाँ पे वीडियो पॉज करो और सोचो किस तरह से यहाँ पे जो ब्लैक है वो सिर्फ 3 मूव के अंदर ही वाइट की चेकमेट कर सकता है। Ready, and the move is knight capture g3 check. और यहाँ पे जो है अर्नेस्ट ग्रुनफेल्ड उन्होंने रिजाइन कर दिया, क्योंकि पॉन कैप्चर ऑन g3 के बाद क्वीन टू h6 check, उसमें bishop to h3 only move है, जहाँ पे queen capture h3 is just checkmate. So दोस्तों कैसा लगा आपको आज का वीडियो? I hope मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।